नमस्कार साथियों, जीएसटी सर्विस प्रोवाइडर का ये सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में मैंने काफी सारे इंपॉर्टेंट चीजें आपको ऑलरेडी बता दी है कि क्या-क्या स्पेशल Services प्रोवाइड कर सकते हैं। अब ये जानना जरूरी है, ये सेकंड पार्ट है और कंक्लूसिव पार्ट है, पूरा ऑनलाइन किस तरीके से हम लोग को करना पड़ता है। What are the services that can be provided after GST suvidha kendra। अगर आपने जीएसटी सुविधा केंद्र खोल ली तो क्या-क्या Services प्रोवाइड कर सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप जीएसटी के Services दे सकते हो, जैसे जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, रिटर्न्स फाइलिंग करवा सकते हो, रिकंसिलेशन करवा सकते हो, बुक कीपिंग करवा सकते हो, पैन कार्ड Services प्रोवाइड कर सकते हो, डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट का Services प्रोवाइड कर सकते हो। देखो ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन भी आप करा सकते हो। सोचो ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन भी आपको कराने का अधिकार हो जाएगा। ट्रेडमार्क करने के लिए लोग आजकल घूमते रहते हैं और खाली प्रोफेशनल्स के पास जाते हैं। अगर जीएसटी सुविधा केंद्र आप लेते हो तो ट्रेडमार्क भी आप करवा सकते हो। इसके अलावा इनकम टैक्स रिटर्न आप फाइल कर सकते हैं। नेक्स्ट टीडीएस रिटर्न आप फाइल कर सकते हैं। सीए सर्टिफिकेशन और टैक्स ऑडिट, सीए सर्टिफिकेशन और टैक्स ऑडिट के लिए भी आप काम ले सकते हैं। आप सीए नहीं होंगे तो सीए कनेक्ट करके आपको कर सकते हैं। अगर सीए लिए होंगे तो सीए लोगों के लिए तो भी ये वाला चीज बहुत बड़ा फायदा है। All types of business registration such as company and partnership registration, ये सारा रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो। टिकट बुकिंग भी कर सकते हो। सोचो क्या कर सकते हो, टिकट बुकिंग भी आप कर सकते हो, रिचार्ज पूरा कर सकते हो, सारे बिल पेमेंट की फैसिलिटी आपके पास हो सकती है और मनी ट्रांसफर भी आप कर सकते हो और आधार इनेबल्ड पेमेंट आप कर सकते हो। इंश्योरेंस लोन्स एटसेट्रा का भी काम कर सकते हो। कितना सारा काम है जो आप कर सकते हो। सोच के देखो, इतना जबरदस्त काम आपको करने की पूरी आजादी मिली हुई है। आज आपको बताने वाला हूं कि जीएसटी सर्विस प्रोवाइडर अगर आपको बनना है तो ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई करना होगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि किस तरीके से जीएसटी सर्विस प्रोवाइडर का जीएसटी सुविधा केंद्र हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। देखिए स्टेप वन देखिए, जीएसटी सुविधा केंद्र डॉट ओ आर जी में हम जाएंगे, वहां पर अप्लाई नाउ में क्लिक करने वाले हैं। अप्लाई नाउ में क्लिक करेंगे तो ये हमको दिखने वाला है। सेकंड पेज में आइए, अप्लाई नाउ वाले में यहाँ पे नेम आपको फिलअप करना पड़ेगा, ईमेल आईडी फिलअप करना पड़ेगा, प्रोफेशन आप डालेंगे, आपका एग्जिस्टिंग प्रोफेशन क्या है, आपका एज डालिएगा। जब आप इतना कर लेंगे तो ये अवेलेबिलिटी एप्लीकेशन चेक करना पड़ेगा। Verify the area, area where you want to open the GST suvidha kendra। सबसे पहले तो जीएसटी सुविधा केंद्र आपको किस एरिया में खोलना है, क्योंकि सेम एरिया में सेम जगह पे एक से ज्यादा जीएसटी सुविधा केंद्र शायद नहीं खोलने मिलेगा, इसीलिए आपके लिए एरिया चूज करना जरूरी है। तो सबसे पहले पिन कोड आप डालेंगे, जैसे सिटी आपने डाल दिया Bhilai और स्टेट आपने डाल दिया, फिर आप नेक्स्ट कर सकते हो जो भी, और उसके अंदर में आपको मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। मोबाइल नंबर दस डिजिट का जो आपका रहता है वो मोबाइल नंबर आप फिलअप करेंगे और मोबाइल एंट्री करेंगे तो उसके बाद क्या आएगा, आपको ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आप यहाँ पर मोबाइल में चेक करेंगे, इसमें ओटीपी डाल देंगे। ओटीपी डालने के बाद अब आपके सामने ये इस तरीके का पेज खुलने वाला है। हमको नाइन्टी नाइन रुपीज पे करना रहेगा from payment gateway, then you will get proposal agreement. अगर आप निन्यानवे रुपए पे करोगे तो आपको प्रपोजल एग्रीमेंट मिलेगा, अदरवाइज प्रपोजल एग्रीमेंट नहीं मिलेगा। ये शायद सीरियसनेस चेक करने के लिए है कि सामने वाला बंदा सच में ये वाला काम करना चाहता है कि नहीं करना चाहता है। तो नाइन्टी नाइन रुपीज का एप्लीकेशन फीस आप पे कर दीजिए। अब जैसे ही आप ये Payment कर देते हैं तो फ्रेंचाइज फीस उसके बाद बताएंगे। तो ये लिखा हुआ है franchise fees will be twenty four thousand plus eighteen percent GST. Total investment कितना हुआ? केवल अट्ठाईस हजार तीन सौ बीस रुपए टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ। नेक्स्ट, लाइसेंस कितने साल के लिए दे रहा है? पच्चीस साल। पच्चीस साल किसको बोलते हैं? मेरे ख्याल से तब तक कि वो प्रोवाइडर वाली कंपनी जिंदा रह जाए तो बहुत है। इसका मतलब है हमारे जीवन काल के लिए तो मिल ही गया, राइट। तो दोस्तों ये बहुत सिंपल चीज है। मैं एक चीज बस यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए छोड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये बहुत सिंपल चीज है, मैंने सिर्फ एक चीज आप लोगों के लिए छोड़ा हुआ है और वो क्या है? वो ये है कि नाइन्टी नाइन रुपीज आप पे करके अंदर जाइए, प्रपोजल निकालिए और वो प्रपोजल से आप आगे काम करिए। और इस चीज के लिए जीएसटी से संबंधित भी ट्रेनिंग हम चालू करने वाले हैं। जितने लोग जीएसटी suvidha kendra लेना चाहते हैं और लेने के बाद में किस तरीके से काम करना है अगर आपको सीखना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। अगर आप कमेंट करते हो तो आप लोगों के लिए वो ट्रेनिंग का प्रोग्राम मैं अरेंज करने वाला हूं जो कि बहुत नॉमिनल कॉस्ट में होगा और आप अपना business खुद चला पाएंगे। तो अपना business चलाना है तो हमारे पास आना है। तो आप जानते हैं ना मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। बने रहिएगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।